हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? हमारे न्यू चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानने वाले हैं कि SecondMonthofPregnancy में क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं फीमेल की बॉडी में और बेबी का डेवलपमेंट कितना होता है, कितनी ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है बेबी की, इसी के बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। देखिए, सेकेंड मंथ कब स्टार्ट हो जाता है? जब हमारा पीरियड मिस होता है और हमें ये पता चलता है कि हाँ हम प्रेग्नेंट है, तब से हमारा सेकेंड मंथ स्टार्ट हो चुका होता है। सेकेंड नॉर्मली हमें सेकेंड मंथ में ही कंफर्म होता है कि हम प्रेग्नेंट है। वन मंथ पहले से ही ये प्रोसीजर स्टार्ट हो जाती है कंसीव होने की। जब हमें कंसीव हो जाता है और हमारे पीरियड मिस हो जाते हैं, पीरियड मिस होने के बाद में जब हम प्रेगनेंसी टेस्ट करके कंफर्म करते हैं कि हमारा पीरियड मिस होने का क्या रीज़न है, तब हम देखते हैं कि प्रेगनेंसी टेस्ट हमारा पॉजिटिव आ रहा है, तो फिर हमें पता चलता है कि हाँ हम प्रेग्नेंट है। ओके, अब आपको कंफर्मेशन हो चुका है कि आप प्रेग्नेंट है, प्रेगनेंसी टेस्ट में दोनों लाइनें डार्क आ गई हमारी, तो इसका मतलब है कि हाँ आप प्रेग्नेंट है। ओके, अब हमारी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जो माँ गर्भवती है, प्रेग्नेंट है, उसको क्या-क्या चेंजेस आते हैं, जैसे कि बॉडी में हेवीनेस फील होना, ब्रेस्ट टेंडरनेस होना, नोज़े वॉमिटिंग की इच्छा होना, क्योंकि जैसे ही पीरियड मिस होता है तो सबसे पहले फीमेल्स को नोज़े वॉमिटिंग की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। मॉर्निंग सिकनेस लगती है, वीकनेस बहुत ज़्यादा लगती है, चिड़चिड़ापन होने लगता है, वो बार-बार यूरिन करने की इच्छा होती है या बार-बार पेशाब आने लगती है। कई बार ही सेकेंड मंथ की प्रेगनेंसी में आ, हल्की सी स्पॉटिंग हो सकती है, जैसे कि कई पेशेंट को ऐसा लगता है कि मेरे पीरियड आने वाले थे बट इतने खुल करके नहीं आए, दो चार दिन स्पॉटिंग हुई हल्की फुल्की, तो कई बार स्पॉटिंग की प्रॉब्लम भी हो सकती है। अगर आप लोगों को भी स्पॉटिंग की प्रॉब्लम हो रही है, आपने पहले कंफर्म कर लिया कि हाँ मैं प्रेग्नेंट हूँ, और अगर उसके बाद में आपको स्पॉटिंग दिखाई देती है तो तुरंत से अपना नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें और आगे का ट्रीटमेंट लें। कई बार स्पॉटिंग के चक्कर में मिसकैरेज भी हो जाता है, क्योंकि अगर ब्लीडिंग एक बार शुरू हो जाती है और कहीं ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है तो फिर ऐसे में आ, हमारा जो एम्ब्रियो है वो सब निकल जाता है और पीरियड्स स्टार्ट हो जाते हैं। कई फीमेल्स की यूट्रस इतनी वीक होती है कि प्रेगनेंसी जब हम प्रेगनेंसी चाहते हैं तो बार-बार कई पेशेंट को मिस्ड एबॉर्शन, एबॉर्शन की प्रॉब्लम हो जाती है कि हमारे कुछ ही दिन बढ़ते हैं और हमारा फिर से पीरियड आ जाता है। तो अगर आप लोगों के साथ भी पहले ऐसा हो चुका है, ऐसी कोई केस हिस्ट्री है आप लोगों की कि आपको कंसीव होता है और आठ दस दिन तो ऊपर जाते हैं, यानी कि डिले हो जाते हैं और फिर से आपके पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में इमीडिएटली आपको ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है। जैसे ही आपका पीरियड डिले हुआ, आपने प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखा और तुरंत से अपने गायनिक से आप चेकअप करवाए। ओके, उसके बाद में आज हमारी बॉडी में और क्या, क्योंकि हार्मोन चेंजेस होने लगते हैं इसलिए हमें सभी प्रॉब्लम हो, होने लगती है। साथ में जैसे कि हमको आ, जो चीज़ें पहले पसंद थी, जैसे कि कई जैसे मीठा खाना पसंद था तो अब वो मीठा खाने की इच्छा नहीं होती है। हमारा सेंसेशन काफ़ी बढ़ जाता है, जैसे सूंघने की क्षमता कि किसी के भी यहाँ कुछ भी खाना बन रहा है, जैसे पूड़ी पराठे आमलेट, तो हमें खुशबू आने लगती है। जिससे हम अपने ही किचन में काम कर रहे हैं, जैसे सब्जी बना रहे, कुछ भी बना रहे, तो फिर वो स्मेल पेशेंट को अच्छी नहीं लगती है। बाकी इस आ, ये आ, सारे सिम्टम्स हर एक पेशेंट को नहीं होते, बट इन इतने सारे सिम्टम्स में से हर एक पेशेंट को कुछ ना कुछ सिम्टम्स ज़रूर दिखाई देते हैं। ओके, अभी हमने देखा कि हमारी मदर्स की बॉडी में कितना चेंजेस आता है। अब हम जानते हैं कि हमारे बेबी की कितनी ग्रोथ हो जाती है, हमारे बेबी का साइज कितना हो जाता है, वजन कितना हो जाता है, और सेकंड मंथ में हमारे बेबी में क्या-क्या चीज़ें, कौन-कौन से ऑर्गन्स डेवलप होने लगते हैं। देखिए, हमारा जो एम्ब्रियो होता है यूट्रस में आके इम्प्लांट हो जाता है, उसको हम बोलते हैं एम्ब्रियो। उसका साइज सेकंड मंथ में आ, एक इंच जितना हो जाता है, उसका वजन लगभग चौदह ग्राम के करीब हो जाता है। साथ में आ, हमारे बेबी की कार्डियक एक्टिविटी प्रेजेंट हो जाती है, यानी कि बच्चे में धड़कन आ जाती है डेढ़ महीने में। ठीक है, अगर हम अल्ट्रासाउंड करवा के देखते हैं डेढ़ महीने के बाद में, यानी कि सात हफ्ते में, सेवन वीक्स में हम अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, ये कंफर्मेशन के लिए कि हमारी जो प्रेगनेंसी है वो आ, कहाँ है, इंट्रायूटेराइन है, यानी कि बच्चेदानी के अंदर ही हमारा बेबी इम्प्लांट हुआ है या कहीं और हुआ है, हमारे बेबी की ग्रोथ कैसी है, ये सब चीज़ें जानने के लिए हम अल्ट्रासाउंड करवाते हैं। तो उसमें ये क्लियरली हमें समझ में आ जाता है कि हाँ, सेवन वीक्स में हमारे बेबी की कार्डियक एक्टिविटी प्रेजेंट हो गई, हमारे बेबी का वेट कितना हो गया, हमारा बेबी कहाँ इम्प्लांट हुआ, ये सभी चीज़ें हमें अल्ट्रासाउंड के थ्रू पता चल जाती है। ओके, साथ में हमारे बेबी में और क्या डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है, जैसे हमारे बेबी की आँखें, नाक, कान, होठ और लीवर और ब्रेन, इन सभी चीज़ों की डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है सेकंड मंथ की प्रेगनेंसी में। साथ ही में हमारे बेबी के दांत भी बनना स्टार्ट हो जाते हैं, लीवर भी बनना स्टार्ट हो जाता है। तो नॉर्मली हमारे बेबी में कितनी ग्रोथ हो जाती है, हमारे बेबी का जो वेट है वो वो चौदह ग्राम हो जाता है। हमारे बेबी की लंबाई यानी कि हमारे बेबी कितना बड़ा हो जाता है वो एक इंच के समथिंग हो जाता है। उसका आकार ऐसा होता है जैसे काजू, आप एक काजू समझ सकते हैं, इतना बड़ा हमारा बेबी हो जाता है। हमारे बेबी की कार्डियक एक्टिविटी प्रेजेंट हो जाती है। हमारे बेबी में नाक, कान, आंखें, दांत, होठ, ब्रेन और लीवर, इतने सारे ऑर्गन्स की प्रोसीजर स्टार्ट हो जाती है। ओके।
तो ये हो गया हमारे बेबी का, यानी कि हमारा बेबी आके अच्छे से ग्रोथ करने लगा है अभी। अब हमको नाइन मंथ का वेट है कि हमारा बेबी कब मैच्योर हो जाए और वो डिलीवर होके हमारे हाथों में आ जाए, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि सेकंड मंथ की प्रेगनेंसी में मदर को क्या सावधानियां रखना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। देखिए, मदर को काफ़ी केयरफुल होने की आवश्यकता होती है, यानी कि जैसे मदर पहले एक नॉर्मल व्यक्ति नॉर्मल तरह से वर्क करती थी, अभी अपने वर्क में थोड़ा चेंजेस लाए, थोड़ा रेस्ट करे, जो भी खाने पीने की इच्छा हो रही है मदर की वो सभी चीज़ें खाना चाहिए मदर को। खाली पेट नहीं रहना चाहिए, बार बार थोड़ा थोड़ा करके कुछ ना कुछ खाए, क्योंकि सेकेंड मंथ की प्रेगनेंसी से ही पेशेंट को नोजिया, वोमिटिंग और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि सीने में जलन, पेट में जलन, पेट साफ नहीं होना, उल्टी, घबराहट, बेचैनी बना रहता है, ठीक है। तो इसके लिए पेशेंट को ट्रीटमेंट लेना चाहिए और नॉर्मल फ्रूट्स खाना चाहिए, जो भी खाने की इच्छा हो रही पेशेंट की वो हर चीज़ें खाना चाहिए। हमारा बेबी आने वाला है, उसके बारे में आप अच्छा अच्छा सोचें, साथ ही में हमेशा खुश रहने की कोशिश करें। आपको और कौन सी ऐसी चीज़ें जो नहीं करना है, जैसे ज़्यादा सीढ़ियाँ भाग दौड़ करके नहीं चढ़ना है, कच्चे फ्रूट्स नहीं खाना है, उनको धो करके वॉश करके ही खाए, हरी पत्तेदार सब्जियाँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा खाना है, फोलेट आप स्टार्ट कर दे, आयरन स्टार्ट कर दे, मिल्क पीना स्टार्ट कर दे ताकि हमको कैल्शियम भी मिले, आगे जाके हमारे बेबी की हड्डियाँ बनना शुरू होगी तो उसमें हमारे बेबी के लिए हेल्प करेगा। आ, अगर आप दूध पीना अभी से शुरू कर देंगे तो। दालें वगैरह सभी चीज़ें आप खाना स्टार्ट कर दें ताकि हमारा बेबी भी हेल्दी हो और मदर को भी ज़्यादा वीकनेस ना लगे। आपको कच्चे अंडे इस टाइप की चीज़ें नहीं खाना है बिल्कुल भी, ये इन सभी चीज़ों को अवॉइड करना है। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।